कि मैं यह चाहता हूँ कि त्योथर जिला बने आपकी जिला बने हमार भारती जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी रही है जिसमें सबसे ज़्यादा जिलों का निर्मान मत्रदेश में हुआ है त्योथर का जनप्रतिनी दी होने के नाते और तीन पीडियों से इस भूमी से मेरा संबन्द होने के नाते मैं इस मांग के साथ ही नहीं हूँ बलकि मैं इस मांग को करने वाला शायद सबसे आगे खड़ा हुआ वेक्ति इस बात को मैं आपके माध्याम से सब तक पहुँचाना चाहता हूँ मुझे यह कहते हुए हर्ष होता है कि भारती जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी रही है जिसमें सबसे ज़्यादा जिलों का निर्मान मध्वदेश में हुआ है इसलिए दूर दराज तक के इलाकों तक विकास पहुचा है त्योथर हमारा जिला मुख्याले से 80 किलोमीटर दूर है अविक तौर पर कुछ समस्याएं आती है जन संख्या आजादी के बाद बर चुकी है त्योथर सबसे पुरानी तहसीलों में से एक तहसील है विंद की विंद प्रदेश के समय भी तहसील थी धान की फसल हमारे यहां बहुत अच्छी होती है खनित संपताएं आ रही है हर तरह की सुविधाओं से सुविधाओं के लिए त्योथर तयार है हमारी जो भौगोलिक संदचना है वो भी जिले का फेवर करती है तो मैं इस अंदोलन के साथ हूँ इस रास्ते में मैं त्योथर की जनता के साथ खड़ा हुआ हूँ और बहुत जल्द मैं इस मुद्दे को विधान सभा में भी उठाऊंगा मुख्यमंत्री महोदय जी से निवेदन करूँगा अगर आपको याद हो चुनाओं के दोरान भी तत्कालीन मुख्यमंत्री आदर्णी शिवराज जी चौहान जी से मैंने मंच के माध्यम से बात कही थी उसके पहले बीती 17 सितंबर को पच्चिस हजार लोगों का एक सम्मेलन हुआ था मेरे परम पूजनी बाबा की जैनती पर उस पे भी मैंने ये बात कही थी तो इस बात के लिए मैं निरंतर लडाई लड़ता रहूंगा और मुझे पूरा भरोसा है कि त्योंथर जिला बनेगा